Hello friends, welcome to Maahi biology classes. आज का हमारा टॉपिक है biological classification, जैविक वर्गीकरण। इस चैप्टर में हम लास्ट वीडियोस में देख चुके हैं, हम पढ़ इस टाइम जो हम पढ़ रहे हैं करंटली वो हम पढ़ रहे हैं किंगडम प्रोटिस्टा को, जगत प्रोटिस्टा को पढ़ रहे हैं। उस पे भी, उसमें भी हमने क्या देखा, डेस्मिट्स को देखा, डायटम्स को दे, देखा, डायनोफ्लैजिलेट्स को देखा, यूग्लेनॉइड्स को देखा। उससे पहले हम किंगडम मोनेरा को NCERT के बेस पे अच्छे से पढ़ चुके हैं। आज हम जो बात करेंगे, आज हम वो किंगडम प्रोटिस्टा की ही बात करेंगे, जगत प्रोटिस्टा की ही बात करेंगे। उसमें हम देखेंगे स्लाइम मोल्ड्स को, अवपंक कवक को देखेंगे। चलिए फिर शुरू करते हैं आज का वीडियो। देखो, जगत प्रोटिस्टा, अवपंक कवक, ये क्या होते हैं? अवपंक कवक ये होते हैं मृतपोषी प्रोटिस्टा। इनको हम मृतपोषी प्रोटिस्टा भी बोलते हैं। अब वो कैसे बोलते हैं ये देखो, मृतपोषी प्रोटिस्टा का मतलब होता है, सेप्रोफाइट्स का मतलब होता है कि जो डेड और डीके मैटर पर ग्रो करते हैं उनको हम बोलते हैं मृतपोषी। तो ये क्या होते हैं, ये अवपंक कवक जो हैं, स्लाइम मोल्ड्स जो हैं, ये सेप्रोफाइट्स हैं, मतलब ये डेड और डीके मैटर पर ग्रो करते हैं। अब सबसे जो इंटरेस्टिंग मज़ेदार बात होती है इनमें वो ये होती है कि इनमें स्लाइम मोल्ड्स के अंदर सेलुलर अरेंजमेंट देखने को नहीं मिलता है। इनमें सेलुलर अरेंजमेंट देखने को नहीं मिलता है। ये जो होते हैं ये प्योर फॉर्म होते हैं प्रोटोप्लाज्म की। ये प्योर फॉर्म होते हैं प्रोटोप्लाज्म की। प्रोटोप्लाज्म हमें पता है क्या है, फिजिकल बेसिस ऑफ लाइफ। तो ये क्या होता है, ये प्योरेस्ट फॉर्म होते हैं, सबसे शुद्ध रूप होते हैं प्रोटोप्लाज्म का। इसमें सेलुलर अरेंजमेंट जैसा कुछ नहीं देखा जाता है। ऐसा भी मानते हैं हम कि बायोलॉजिकल वर्ल्ड में, जैविक संसार में जो स्लाइम मोल्ड्स हैं इनको ऐसा मानते हैं कि ये जीव द्रव्य जो है प्रोटोप्लाज्म का सबसे शुद्ध रूप होता है। और ये जो स्लाइम मोल्ड्स हैं ये बेसिकली कंज्यूमर डिकम्पोजर होते हैं, अपघटक होते हैं। ये क्या करते हैं, ये अपना, ये अपना भोजन जो होता है खुद नहीं बनाते हैं। ये अपना भोजन खुद नहीं बना पाएंगे क्योंकि हमने पता है पढ़ा है मृतपोषी हैं, तो मतलब डेड और डीके मैटर पर ग्रो कर रहे हैं, उन उससे अपना भोजन लेते हैं। ये ऐसे जैसे कोई भी ऑर्गेनिक मटेरियल होता है उसको इनऑर्गेनिक में कन्वर्ट कर देते हैं, ऑर्गेनिक मटेरियल को इंगल्फ कर लेते हैं। तो ये क्या है, ये इम्पोर्टेंट डीकम्पोजर हैं इस पृथ्वी पर। इनकी एक सबसे जो महत्वपूर्ण बात है इनमें वो ये है कि ये इम्पोर्टेंट डीकम्पोजर हैं इस अर्थ पर, जो क्या करते हैं ऑर्गेनिक मैटर को इंगल्फ कर लेते हैं और उसको कन्वर्ट कर देते हैं अकार्बनिक में, कार्बनिक को अकार्बनिक में कर देते हैं। तो एक साइकिल है, जो एक साइकिल चल रहा है अर्थ पर, वो क्या है, इसकी वजह से अगर ये ना हो, स्लाइम मोल्ड्स ना हो, तो ये क्या है, वो साइकिल बिगड़ जाएगा अर्थ पर। जो ऑर्गेनिक इनऑर्गेनिक मैटर का, कार्बनिक का कार्बनिक मैटर का जो एक साइकिल चल रहा है, वो बिगड़ जाएगा। यह इतने इम्पोर्टेंट इसलिए होते हैं क्योंकि ये और ये जो अरेंजमेंट है, ये सारा जो साइकिल का अरेंजमेंट है, तो ये बिगड़ जाएगा सैप्रोफाइट के ना होने पर। ये क्या है, एक इम्पोर्टेंट सैप्रोफाइट है जिनको मृतपोषी प्रोटिस्टा भी बोलते हैं। इनका नाम भी यही बोलते हैं, मृतपोषी प्रोटिस्टा। देखो अब कुछ बच्चों को अपघटक का मतलब नहीं समझ आ रहा होगा। देखो कुछ होते हैं प्रोड्यूसर होते हैं जो हरे पौधे होते हैं, उत्पादक जो हरे पौधों को हम बोलते हैं, कंज्यूमर होते हैं जो एनिमल होते हैं, जंतुओं को हम बोलते हैं, डीकम्पोजर होते हैं वो क्या है, ये हो गए। और और भी हैं, लेकिन इधर देखो हम यहाँ पे बात करें स्लाइम मोड्स की, अब कवक की, तो वो होते हैं ये डिकम्पोजर भी होते हैं। ये जो होते हैं ये डिकम्पोजर जो होते हैं वो डेड और डीके मैटर पर ग्रो करते हैं, ऑर्गेनिक मैटर को, कार्बनिक पदार्थ को अकार्बनिक पदार्थ में बदल देते हैं। ये एक महत्वपूर्ण डिकम्पोजर है। इनको हम कॉमनली जैसे बोलें, अगर हम इनको कॉमनली बोलते हैं कवक जन, जंतु भी बोलते हैं, फंगल एनिमल भी कहते हैं इनको कॉमनली। स्लाइम मोड्स की जो हैं अब तक 500 जातियाँ ज्ञात हैं। स्लाइम मोड्स की अब तक 500 जातियाँ ज्ञात हैं। और ये स्लाइम मोड्स में एक इंटरेस्टिंग बात ये भी है कि एक्सट्रीमली रेजिस्टेंस होते हैं, ये आसानी से मरते नहीं, मतलब ये एनवायरनमेंट में इनके ऊपर ताप, अम्ल, क्षार ऐसी चीज़ों का कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। ये एक्सट्रीमली रेजिस्टेंस होते हैं, ये आसानी से मरते नहीं हैं। अगर हम इसके स्पेसिफिक करेक्टर की बात करें तो सबसे स्पेसिफिक बात तो हमें पता चल गई कि इनमें सेल वॉल नहीं होती, एक्सेप्ट जब ये जनन करते हैं तो उस फेज़ में होती है, अभी आगे बताऊंगी मैं आपको। इनमें सेल वॉल नहीं होती है, सेलुलर अरेंजमेंट नहीं होता है, कॉमन प्रोटोप्लाज्म होता है इनमें, जो, जो जिस प्रोटोप्लाज्म के अंदर कई सारे केंद्रक उपस्थित होते हैं। इनके अंदर जो प्रोटोप्लाज्म होते हैं, जो हम देख रहे हैं कि इसके अंदर प्रोटोप्लाज्म है, उसके अंदर कई सारे केंद्रक है, कई सारे न्यूक्लियस हैं, तो उसमें इस अवस्था को हम प्लाज्मोडियम कहते हैं। ये जो है कि एक कॉमन प्रोटोप्लाज्म के अंदर बहुत सारे केंद्रक उपस्थित होना, इस अवस्था को हम कहते हैं प्लाज्मोडियम। तो ये हमें स्लाइम मोड्स में देखने को मिलती है। देखिए आपके NCERT में भी लिखा है, अवपंक कवक मृतपोषी प्रोटिस्ट हैं। ये सड़ती हुई टहनियों तथा पत्तों के साथ गति करते हुए जैविक पदार्थों का भक्षण करते हैं। अनुकूल परिस्थितियों में यह समूह प्लाज्मोडियम बनाते हैं जो कई फीट तक की लंबाई का हो सकता है। प्रतिकूल परिस्थितियों में ये बिखर कर सिरों पर बीजाणुयुक्त फलनकाय बनाते हैं। इन बीजाणुओं का प्रक्षेपण वायु के साथ होता है। जो इनमें ये जो जब जनन करेंगे प्रतिकूल अवस्थाओं में, तो ये जन जब जनन करेंगे तो बीजाणु बनाएंगे, बीजाणुयुक्त फलनकाय बनाएंगे। तो उसमें क्या है, उसका जो डिस्पर्जल होगा उनके बीजाणुओं का, वो वायु के द्वारा होगा। वायु के द्वारा वो इधर उधर जाएंगे, फिर समय आने पर वो अंकुरित हो जाएंगे। जब मौसम अनुकूल होगा तो फिर से वो अनुकूल अंकुरित हो जाएंगे। ये क्या करते हैं, प्रकाश से दूर रहना पसंद करते हैं।
अब एक चीज़ देखो, जहाँ स्पोर बीजाणु बनते हैं, बीजाणुधानी, तो वहाँ देखो स्लाइम मोड्स में जो स्पोरेंजिया होती है, बीजाणुधानी होती है, उसके अंदर वॉल का फॉर्मेशन देखने को मिलता है। अभी मैंने आपको बताया था कि इनमें वॉल कहीं नहीं होती है, एक्सेप्ट इनके जनन काल में देख सकते हैं हम कि वहाँ पे भित्ति का फॉर्मेशन हमें दिखता है, भित्ति का बनना दिखता है। वो वो कहाँ पे होता है? स्पोरेंजिया बीजाणुधानी में होता है, जहाँ पर बीजाणु बनते हैं। देखो जब NCERT में भी आपकी साफ साफ लिखा है, जब प्रतिकूल परिस्थितियाँ होती हैं तब ये बीजाणुधानियों को बनाती हैं। इस बीजाणुधानियाँ स्पोर बनाती हैं, बीजाणुधानी क्या बनाएंगी? स्पोर बनाएंगी। जब अनुकूल परिस्थितियाँ होती हैं तो ये जो बीजाणु होते हैं फिर से स्लाइम मोड्स ग्रो करना शुरू कर देता है। अब देखो ये जो बीजाणु है इसके पास कोशिका भित्ति हमें देखने को मिल सकती है, मिलती है, और जो बीजाणु धानी है वहाँ पर हमें कोशिका भित्ति देखने को मिलती है। लेकिन एक नॉर्मल स्लाइम मोड्स जो है उसके पास सेल वॉल कोशिका भित्ति नहीं होती है, इसको ध्यान रखना है अपने। जनरली इनके पास नहीं होती है। अगर अपवाद हम देखें तो इनके जनन फेज में, जहाँ पे ये जनन करते हैं उसमें, जब ये स्पोर का बीजाणु का फॉर्मेशन करते हैं उस टाइम, वो कब करते हैं? प्रतिकूल परिस्थितियों में करते हैं। देखा हमने जो स्लाइम मोड्स होते हैं ये क्या है, इंपॉर्टेंट अपघटक हैं पृथ्वी पर। ये क्या करते हैं कि जो ऑर्गेनिक मटेरियल होता है उनका भक्षण कर लेते हैं। अगर अपघटक ना हो तो ये जो पृथ्वी है पूरी ये कचरे से भर जाएगी। ये डिकम्पोज़र जो होते हैं बहुत अच्छा काम करते हैं, ये ना हो तो पूरी जो अर्थ है वो कचरे से भर जाएगी। तो ये वो इम्पोर्टेंट साइकिल को करते हैं, जो मेंटेनेंस है उसको बनाए रखते हैं, वरना वो साइकिल जो जैव साइकिल चल रहा है वो बिगड़ जाएगा। और ये क्या करते हैं, इनमें क्या होता है, ये प्रोटोप्लाज्म की प्योरेस्ट फॉर्म है। यहाँ पे सबसे शुद्ध रूप देखा जाता है कि प्रोटोप्लाज्म है। अब देखो एक इसको कंफ्यूज मत करना वायरस के साथ। वायरस में भी क्या होता है, वायरस में हम देखते हैं कि वहाँ पर भी सेलुलर अरेंजमेंट नहीं होता है, वो आकोशिकीय होते हैं, लेकिन वहाँ पर प्रोटोप्लाज्म अनुपस्थित होता है। वायरस के अंदर प्रोटोप्लाज्म नहीं होता है। जब प्रोटोप्लाज्म नहीं है तो उसका खुद की मशीनरी नहीं है, कोई मेटाबॉलिक उपापचय क्रियाएं नहीं है, तो वहाँ पे क्या है, वो चीज़ अलग है। प्रोटोप्लाज्म, यहाँ पे प्रोटोप्लाज्म है। कोई भी एक जीव प्रोटोप्ला जब अगर वो जीवित है तो उसके जीवित रहने के लिए जो एक मेन चीज़ है तो वो है प्रोटोप्लाज्म, लेकिन वहाँ पे प्रोटोप्लाज्म नहीं है, यहाँ पे प्रोटोप्लाज्म उपस्थित है। तो इस चीज़ का भी ध्यान रखना है, वायरस और इसमें कंफ्यूज नहीं करना है। अनुकूल परिस्थितियों में ये क्या करेंगे, समूह बनाएंगे जिनको प्लाज्मोडियम कहते हैं, जो कई फीट तक ऊँट तक लंबे हो सकते हैं। प्रतिकूल परिस्थितियों में बिखर कर सिरों पर बीजाणुयुक्त फलक फलनकाय होते हैं, ध्यान रखना है। ये है डायग्राम जो आपके NCERT में दे रखा है स्लाइम मोड्स का। ठीक है फ्रेंड्स, मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। Thank you.